जय श्री राम। बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel मानस ज्योतिष ज्ञान में। मैं हूं आपके साथ ACHARYA RAJ MISHRA। राशि कर्क के हमारे प्रिय जातक, प्रिय दोस्त, प्रिय भाई बहन, बहुत सुंदर समय आपके जीवन में आगमन हो रहा है। बस कुछ चीजों की सावधानियां हमें जीवन में जरूर रखनी चाहिए। श्री रामचरितमानस के अंदर गोस्वामी तुलसीदास जी ने एक बहुत सुंदर चौपाई कहा है कि जहां सुमति तहां संपत्ति नाना और जहां कुमति तहां विपत्ति निदाना। कई बार हमारे जीवन में ऐसी परिस्थिति होती है कि हम जिस प्रकार चाहते हैं उस प्रकार की चीजें हमारे जीवन में घटित नहीं हो रही होती हैं। हम चाहते कुछ और हैं और विपरीत घटित हो रहा होता है। कई बार छोटी-छोटी समस्याएं हमारे जीवन में प्रवेश करती हैं, लेकिन यदि हमारे परिवार के अंदर एकता हो, परिवार में भाईचारा हो, परिवार में अखंडता हो, तो ऐसी परिस्थिति में वो छोटी समस्याएं जो है वो बड़ा प्रारूप नहीं धारण कर पाती हैं। बड़ी-बड़ी समस्याएं आसानी से चुटकियों में सॉल्व हो जाती हैं और छोटी-छोटी अगर हमारे परिवार में एकता ना हो, अखंडता ना हो, तो ऐसे कंडीशन में छोटी-छोटी समस्याएं कब बड़ा प्रारूप धारण कर लें ये पता नहीं चलता है। मैं क्यों ये शब्द कह रहा हूं, क्योंकि इस महीने आपके परिवार के अंदर वो विखंडता का संयोग दिख रहा है। परिवार के लोग ही एक दूसरे के प्रति जो प्रेम है वो धीरे-धीरे दूर हो जाएगा। छोटी-छोटी बातों पर गृह कलेश इत्यादि का संयोग दिख रहा है। तो मुझे लगता है कि कई बार ऐसी कंडीशन है कि जो मैं चाहता हूं या चाहती हूं उस प्रकार नहीं हो रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको इग्नोर किया जाए। जितनी चीजें अधिक से अधिक जितना हो सकता है उतना इग्नोर करने का प्रयास किया जाए ताकि हमें अच्छी सफलता प्राप्त हो, जीवन स्मूथली चलता रहे। चीजों को अच्छा करने के लिए कई बार कुछ चीजों को नजरअंदाज करना जरूरी होता है। तो ये जो संयोग है इसको दूर करने के लिए हमें प्रयास करना चाहिए। अब दूसरी चीज, संतान के लिए कोई प्रयास करना चाहते हैं, बहुत सारे ऐसे हमारे दर्शक हैं जिनके बच्चों की शादी नहीं हो रही, बेटे की शादी नहीं हो रही, बेटी की शादी नहीं हो रही है, बेटे को कहीं सेटल करना चाहते हैं, उसकी जॉब लगवाना चाहते हैं, लेकिन नहीं हो पा रहा है, प्रयास कर रहे हैं। तो इस माह का जो 8 तारीख है, 8 तारीख से लेकर के 20 तारीख के बीच में ध्यान रख लीजिए, 8 से लेकर के 20 तारीख के बीच में आप ये प्रयास करेंगे, आपके द्वारा किया गया प्रयास निश्चित रूप से आपको अच्छी सफलता प्रदान करने वाला होगा। बच्चों के लिए कोई भी कार्य करना है तो इस समय पर कीजिए, आपको निश्चित रूप से लाभ करेगा। अब अगर हम दूसरे विषय को लेकर के बात करें, आपके खुद के स्वास्थ्य की दृष्टि से ये माह थोड़ा ढीला रहने वाला है। स्वास्थ्य में दिक्कतें आएंगी, स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ा परेशान रहेंगे। जब भी हेल्थ प्रॉब्लम आपके जीवन में आए, गायत्री मंत्र का जप जरूर कीजिए। गायत्री मंत्र का जप करने से आपको बहुत सुंदर लाभ की प्राप्ति होगी। इस माह एक और खुशखबरी है, किसी सरकारी संस्था की तरफ से या संस्था की तरफ से आपको कुछ पुरस्कार इत्यादि प्राप्त होने वाले हैं। यानी आप कोई ऐसा कार्य जरूर करेंगे या करेंगी जिससे आपकी काफी सराहना होगी, काफी आपका मान सम्मान जो है वो बढ़ेगा। तो अगर मैं इस दृष्टि से देखूं तो आपके लिए ये समय बेहतर है। लेकिन सप्तम भाव पूरी तरह से पीड़ित दिख रहा है इस महीने, सप्तम भाव पूरी तरह से डैमेज दिख रहा है इस महीने। तो यहां पर जीवन साथी के साथ तनाव के पूरे संयोग दिख रहे हैं। तनाव को कंट्रोल करने का प्रयास कीजिएगा। यदि तनाव कंट्रोल नहीं कर पाए या नहीं कर पाई तो ऐसी परिस्थिति में रिलेशन बहुत ज़्यादा खराब हो जाएगा और बात तलाक इत्यादि तक पहुंचने का संयोग बनेगा। अगर आपकी नई नई मैरिज तय हुई है और आने वाले समय में शादी होनी है या शादी हो गई है, तो ऐसे कंडीशन में आप ध्यान रखें कि पीले कपड़े पूरी तरह से अवॉइड करें। पीले कपड़े धारण करना आपके लिए नुकसानदायक होगा। पीले कपड़े अवॉइड करेंगे तो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। इस माह प्रादेशिक यात्रा का भी सुंदर योग बन रहा है, तो प्रादेशिक यात्रा अगर योग बनता है जरूर कीजिएगा। उस यात्रा से आपको सुंदर लाभ की प्राप्ति होने वाली है। किसी प्रकार का और आपको कोई इंफॉर्मेशन प्राप्त करना है, कोई और जानकारी प्राप्त करनी है, संस्था का नंबर आपके सामने दिखाया जा रहा है। सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर के सायंकाल में साढ़े चार बजे तक संस्था में सभी विद्युत जन मौजूद होते हैं, तो आप उनसे चर्चा करके अपने विषय में कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और कोई भी समाधान, कोई भी उपाय, तो आप जानते हैं कि मानस ज्योतिष ज्ञान सदैव आपकी सेवा में तत्पर रहता है, तो किसी भी प्रकार का समाधान आपको प्राप्त करना है तो ऐसी परिस्थिति में प्राप्त कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, फिर एक नए कार्यक्रम के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा। जय श्री राम।